अज का मारा सब्जिक्ट है मैच्स और मैस में स्टूड़न्स हमने एक लास्ट नंबर सिखा था कौन सा नंबर था वो यास नंबर त्री वेरी गूड और स्टूड़न्स आज हम उसके रिलेटेड एक एक्टिविटी करने वाले हैं तो चलो देखते हैं सो फर्स्ट फो स्टूड़न्स टेक आउट यो शंशाइन बूक और ओपन यो बूक पेस नंबर 137 ये वाला पेस स्टूड़न्स आपको निकालना है और इसमें है नंबर 3 के रिलेटेड 2 एक्टिविटीज ओके तो चलो वन बाई वन हम ये एक्टिविटी करते हैं स्टूड यहां पे दिखो फर्स आपको एक्टिविटी क्या दिये है लूक एंड डू कलर दफ्लावर विद 3 लिव्स मतलब कि यहां पे आपको स्टूड़न्स 2 फ्लावर दिये है और आपको क्या करना है जो भी फ्लावर के लिव 3 दिये है वो वाले फ्लावर में आपको करना है कलर तो चलो सबसे पहले हम leaves count करेंगे So, ये first वाला जो flower है उसके leaves One, two, three How many leaves? Three leaves, ओके? और ये second वाला जो flower है चलो उसके leaves count करेंगे हम So, one, two कितने leaves हुए? Only two leaves तो इन दोनों में से three leaves किसमें है? Yes, इसमें, very good तो students, आपको ये वाले flower में color करना है ओके? उस students, आपको जो भी color पसंद है आप वो flower में कर सकते हो और आपका flower एकदम आपको colorful बनाना है ओके? तो चलो, मेरा तो ये coloring का वर्ख हो गया अभी आपका भी हो गया ना students चलो, now, नीचे वाले activity हम करते हैं मतलब कि यहाँ पर देखो आपको अलग-अलग groups दिये हैं और अलग-अलग pictures दिये हैं तो आपको क्या करना है? जो भी groups में 3-3 pictures है एक जैसे उसमें करना है आपको circle जैसे कि यहाँ पर एक दिया है bowls का picture है, देखो 1, 2, 3 कितने bowls दिये हैं आपको? 3 bowls, ओकी, तो यह 3 का group हुआ students तो इसमें देखो, already आपको circle दिया है चलो, अभी यहाँ पर देखते हैं students तो यहाँ पर आपको picture दिया है bat का, बट कितने bats हैं? चलो, count करते हैं 1, 2, 3 कितने bats हुए? 3 bats, मतलब कि यह 3 का group हुआ ना students? यास, तो इसमें करेंगे हाँ circle ओके? नाव next one आता है stump का, ओके? तो देखो stump कितने है students? 1, 2, 3, how many stumps? 3 stumps और stump always students 3 ही होते हैं, राइट? तो यह 3 का group है, इसलिए इसमें भी करेंगे हाँ circle, ओके? students, आपकी बुक में भी आपको मेरे साथ करना है चलो, नाव next यहाँ पे है helmet का picture तो देखो helmet कितने है only one, तो यह तो 3 का group नहीं हुआ तो इसमें हम कुछ नहीं करेंगे and then, यहाँ पे last है students cape का picture, ओके? तो चलो, count करते कि cape कितने है so one, two, three how many caps? three caps, yes तो यह भी three का group हुआ students तो इसमें भी हम करेंगे circle now students, यह दोनो एक्टिविटी आपने मेरे साथ बिलकुल अच्छे से learn कर ली और work भी कर लिया अभी आपको students pace done करना है और pace नमबर निकलना है one hundred and thirty eight यह वाला pace यह वाला पूरा pace students अपका homework है ओके सो अच्छे से अपना work करना Thank you